हलो फ्रेंड वेलकम तो माई चैनल आज फ्रेंड्स फिरसे मैं आप लोग के लिए बहुत खुबसूरत डख लेकर आई हूँ यानि आज मैं आप लोग को बत्तक बनाना बताऊंगी एक चौक और पट्टी बनाने के बाद हम आप लोग को पहले मेजरमेंट बताएंगे कि कि बात कर लेती हूं त 허सथ थिए बूनाई की है है सीदे की साइट से सीधा सीधा Öल्टे की साइट से उल्टा-월्टा 8 ट्री प्लाई का उन लिए हैं नवा नमबर की योजी उचे हैं यहां सबसे पहले में आप लोग Ihr स सब सिरह को बता दूं कि कि इतनी पट्टी आप बनानी है अभी मैं सब डिटेल में आप लोग को बताऊंगी दो पट्टिया आपको चॉक्लेटी कलर की बनानी है यह चार पट्टिया सेम बनानी बस कलर चेंज करना है इसको भी मैंने देखिए 20 फंदे का और 10-10 लाइन की बनाई है दस लाइन यानि एक दो जो है यह आप लाइन कंप्लीट करेंगे गिनेंगे धारी उसको दस लाइन यानि 20 सलाई बनाए ठीक दोनों हमने देखिए यहां पर ऐसे बनाए इसको हमने यहां पर देखिए उतारा नहीं है बस सलाई में ही रखा क्योंकि यह मैं सूई से बंद बलके सिर्फ पांच लाइन हमने यह बनाई हुई है छोटी सी यह हमने चोंच बनाने के लिए इसको ऐसे बनाया बस इतना ही ठीक है अब देखिए आपको क्या करना है इतना आपको पट्टी तयार कर लेना है आप समझ गये दो हमने पंक के लिए यह चॉकलेटी वाला दो इतना पट्टी आपको बनाना है इतना बनाने के बाद चलिए सबसे पहले मैं आप लोग को इसका मेजर्मेंट बता देती हूं कि इसको मैंने कितने फंदे से सुरू किया है सबसे पहले इसकी लंबाई हम नाप लेते हैं इसकी लंबाई हमारी सवा पांच है ठीक है सवा पांच इंच आप साड़े पांच कर सकते हैं अब यहां पर देखिए हमने 25 फंदे डाले थे नौ नंबर की सलाई उचकी है 25 फंदे डाले है 25 फंदे डालने के बाद सवा पांच इंच या साड़े पांच इंच की आप किये हैं तो यहां से मैंने स्टार्ट किया है चालिस सलाईयों में आपको देखिए कैसे करना है बीस सलाई हमने यह वाइट कलर के बनाए हैं बीज धारी ठीक बीज धारी जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छेश, साथ, आट, नो, दस, व्यारा, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 बीज लाइन ठीक यह हमने सफेद का बनाया है और पांच लाइन हमने यह ब्लू का है एक, दो, तीन, चार, पांच 5 हो गया, 20, 25 और ये 15 ठीक, 15 लाइन ये हमने ये चॉकलेटी कलर का बनाया है यानि आप ऐसे बना सकते हैं, इसको आपको 20 लाइन बनाना है, 5 लाइन ये और ये देखे 15 लाइन ये और इसकी बॉड़ी बने लिए, देखें, यहां पर वाइट कलर काउन ले लिया है, और सुई में डाला है, अब आपको क्या करना है, यह हमारा फेस का है, ठीक, वाइट वाला, यहां पर हम देखें, वाइट वाले के नीचे से, आपको देखें ऐसे ही, एक-एक ऐसी लाइन में, डालते हुए, यह देखें ऐसे, तो बहुत इजी है, अभी आप लोग को बहुत सारे एनिमल, इमें अपने चैनल पर बताऊंगे, यह देखिए, इसको मैं से खीच लगाँ, कीचने के बाद हम इसको यह पैसे देखें, टाइट बान देंगे, आप लोग को दिखाते हैं, इतना आप लोग को अच्छे समझ में आ गया होगा है, इसको मैंसे उल्टा फोल्ड करेंगे जिस कलर पे जो है उसी कलर की आपको सिलाई करने हैं पहले हम यहां पर वाइट कलर की सिलाई कर लेते हैं देखें नोट लगाना भूल गया जर से यहां तक हम सिलाई करके फिर आप लोग दिखाते हैं अब देखें फ्रेंड्स हमने इसकी स्टीचिंग यहां तक कर लिया यानि इसकी सिलाई कर लिया विसको हम सीधा करेंगे ठीक है यह देखें हमने सीधा किया और यहां पर जो वाइट कलर का उन था हमने कटने किया तो देखें हम आगे की साइड निकाल लिया क्योंकि यहां पर अभी हमने यह देखें इसका फेस बनाने के लिए हमें चाहिए वाइट कलर इसको छोड़ो बेट अब देखें फ्रेंड्स हमने हाँ पर क्या करना है इतना करने कबाद आप हम देखिए यहां पर आप लोग को दिखा दें अरे दोस्तों मेरे बच्ची थोड़ा परसान करती बहुत ज्यादा इसलिए दिक्कत हो रहा है वीडियो बना अब देखिए हम यहां से सुई को ले लिए हैं और यहां से देखिए वाइट कलर के नीचे वाली लाइन से हम सभी लाइन में देखिए ऐसे सुई को डालते हु निकालेंगे देखिए जैसे हम टाके लगाते हैं कि देखिए सभी फंदों में हम ऐसे डालते हुए इधर के साइड थोड़ा सा आपने धागी को ऐसे छोड़ना है ठीक है इस फोड़ा से लंबा खिच के आप ऐसे छोड़ने देखिए हम लाश्ट कट ऐसे ही आपको नीले वाली धारी में नहीं करना है आपको इसा भी कलर ले सकते हैं बस इतना याद रहे कि फेस के लिए जो आपने कलर लेना है वो लाइट कलर जैसे आप पिंग कलर भी ले सकते हैं फेस के लिए और वाइट ले तो अच्छा ही है अगर आपके पास नहीं है तो आप पिंक यलो यह सब कलर ले सकते हैं जिसमें मतलब फिस जब आइज हो गयरा बनाए तो इस पे खिल के आए देखें में यहां तक आ गयें सिलाई करके अब देखें जो हमने आप ऐसे छोड़ने के लिए का था इसलिए का था क्योंकि अब हम आप इसको ऐसे खीच के बांधेंगे ऐसे करके आपको खीच लेना है अच्छे से करें देखें देखें हमने आप ऐसे बांधे आपको ऐसे खुना के फिरें आप लेखें इसे बांधने से क्या होता है हमारी फिनिसिंग बहुत ही अच्छी आएगी बहुत इजी है बहुत जल्दी भी बनता है मैं आप लोग को बता रही है इसलिए टाइम लग रहा है जब आप लोग बनाएंगे तो बहुत जल्दी बनेगा फ्रेंट्स तो देखिए आप इतना तो हो गया अब हम इसको पक्का करके इहीं से धागे को हम कट कर लेंगे धागा आप जब भी कट करें तो लंबा धागा कट करें ताकि क्रोसिया की सहातासे ऑप बैक साइड ये देखिए हमने लंबा धागा कट किया बात में हम इसको पीछे की साइट क्रोसिया से अंदर कर लेंगे अगर नहीं आप से बिना सकते हैं अगर उन से बनाना मैं आप लोक बताया है को सबसे नहीं पूर बना सकते हैं तो आप लो देखिए वांच ब्लैक कलर का वह भी लगा सकते हैं हैं यहां पीं काली रंगा दागे से पेहले द gebe नहीं भरेंगे अब ही हम आख यहाँ पर बना लेते हैं, मतलब आख को टाक लेते हैं तब गुरूई को बनाएंगे, आख और यहाँ पर चोच बनाना है हमने, ठीक है, तो हम यहाँ पर आख को यहाँ पर ऐसे लगाएंगे, ऐसे देखिए, आप अच्छे से मार कर लें कि कहां पर दोनों देखिए, सुई से, ब्लेक कलर के धागे से, आप देखिए, हमें इस पर चोच बनाना है, चोच के लिए फ्रेंट्स तो हमने आपे, देखिए, पंद्रफ अंदे लिये थे और उसके पांच लाइन हमने यह कंप्रेट किया, जब आप यहाँ पीछे से लाइन को पांट करे है, सभी धागे को हम देखिए, यह सुई पर उतारेंगे, बहुत प्यारी है, आप जरूर इसको ट्राइ करें, ऐसे ही सारे सभी को हम सुई पर निकार लेते हैं, अब देखिए, सुई में डालने के बाद हम ऐसे खीचेंगे, ठीक, यह दागा हम यहाँ पर गाट नहीं बा मैं, अब देखिए, इसको मैंसे हम पर बांदेंगे, देखिए, ऐसे, देखिए, बांदने के बाद हमारी ऐसे गुलाई आज़े है, ठीक, इसको आपने सुई के मदद से धागे को पीची कर लेगे, देखिए, देखिए, अब दो से तीन बार अच्छे से, यहां पर पक्का कर लेगे, देखिए, अब हम, इस साइड भी, ऐसे ही देखिए, इसमें से एक एक, बंदे से ले जाके, लाश्ट तक आएंगे, इधर भी हमने गुलाई देना, इसको साइड में रखे, पहले में आप लोग को इसकी पंक यहां से फिरों में लगाना वो, और यहां पर पैर, यह बनाना बता दो आप लोग को, फिर मैं आप लोग को इसकी चोंच बनाना बताऊंगे, ठीक है, तो यहां पर देखिए, धियां से देखिएगा, हमने इसको लिया और यहां पर ओरेंज कलर के देखिए दागे में हमने स्वे को डाल दिया है तो यह मैं इसका पैर बना रही है तो देखिएगा कैसे बनाना है पहले तो हम दोनों साइड से इसको बंद करेंगे ठीक है गुलाई में यह देखिए ऐसे रेते हुए आप लोग जब बनाईएगा दोस्तों तो क्या करना आपको यहां पर जो हमने फंदे बंद किये तो आप फंदे मत बंद करिएगा तो आप लोग को दिखाने के लिए मैं आप फंदे बंद करके बताये हैं लेकिन आप लोग फंदे मत बंद करिएगा एक साइट का तोसी में अपने डालके ये सूई से फंदे में भागेगा फिर आप लोग बना लेजिएगा अब यहां तक ही आ गया है इसको थोड़ा सा लंबा रखना है चिक इसी को में पैसे बांद देंगे उल्टा करके बांद देंगे अब इसको में से सीधर करें ठीक है खोल्टा करके दोनो हजेिए गलाइ में इसको ब зачем दिया अब इसको क्या करना है देखिए एक पैर का हमने बनाया हुआ है ध्यान से देखिएगा आपको एक साइड ऐसे ही रहेगा और देखिए एक साइड थोड़ा सापको ऐसे इसको चौड़ा करना ठीक ये पंजे का सेप आजाएगा और एक साइड ऐसे आप इसको हमने क्या करना है hem यहाँ से चलाइ कर लेके यह अ थोड़ा सा आपको फोलड करके सिलाइक करना है क्योंकि हम ने हाँ पे रूह दो कॉटन नहीं भरेंगे तो इसको आप ऐसे फोर्ड करके करेंगे ना तो यह हमारा यहां पे अच्छा दोगा जो है इसको अंदर इंसर्ट कर देंगे अंदर की साइड कि अधर से थोड़ा पतला रहेगा और इस साइड थोड़ा आपको ऐसे खीच लेना ठीक आपको इसको थोड़ा रहे है जैसे देखिये अफमने म्यें बनाया हुआ देखिए पंजी की तरह लग रहा है नगके इधर से पतला इधर इस परसे खीच के चोर्ड़ा बनाई पर को आपको इसको भी करना है, यहां पर जो आप धागे से जब इसकी गोलाई देंगे तो ज्यादा मतलब टाइट मत यहां पर करिएगा बस, अब इसको हमने ऐसे फोर्ड करके सिलाई कर देंगे, सिलाई में ऐसे उपर से ही करेंगे, यह देखिए, ऐसे ऐसे हम उपर से ही सिलाई कर लेते हैं, तो चलिए इसको सिल लेते हैं, फिर आपको पंक होना ना बताएंगे, यहाद पर होगे, सकश कुना देखिए, हमने यह दोनों पैर बनाली होगे हैं, जैसे ряд बमके बताएं,יות और टेके सिलाई कर देखिए, इस पंदे लिए हैं सबी में हमने 20 फंदे लेने हैं हमने आपको चोंच में 15 बताया था तो वह चोटा हो जाएगा ठीक है एक गलती हो गई थी उसके लिए सौरी आप सबी में मतलब रहे इसमें मैंने 20 फंदे लिए और यह पंजा बनाने के लिए 20 फंदे लिए और यह लिए सबी फंदे को तो हम द आँ कि आज है चीश ऑंARमि है आता है नषि अजी हमर लेख पंदे कौ लेते हुए तो हमने व?, ुन देखेएग भी फंदे आपके च्पिलम हिने चाहिए आ पर देखे हमर Chiefinstrrier भैस फंदे करले इसकों फिर से डाले है यह देखिए, इसको आप ऐसे खीच के, देखिए आपको ऐसे टाइट है, यह पर जो हम टक करेंगे, ऐसे, यह देखिए, इसको हम खीच लिया, अब इसको हम क्या करेंगे, यह देखिए, इसको हम डाल लेते हैं, आप देखिए, इसको हम डाल लेते हैं, सुई में ऐसे, आप देखिए, इसको हम यहां से सिलते हुए, इसको हम ऐसे उल्टा कर लेते हैं, प्रशियाते हैं, इसको वह देखिए, तो यह कुछ ऐसे बन के आएका, इसको मैं ऐसे खीशन हो, आप इसको भी हमने बंद करना है लेकिन इसको सीधे की साइट से भंद करेंगे, चीक है? अब देखिएगा आप लोग इसको बंद कैसे करना है, देखिए, एक एक चैन में ऐसे निकालते हुए, इसको बंद करेंगे मिल्हान से देखिएगा इसे ही यह देखेए फ्रेंट्स हमने इस साइड भी इसको बंद कर लिया यह देखिए और इस साइड से भी हमारा यह घुलाई में बंद बनने अब इसको क्या करना है ये जो आपके बंद किया इन दुनों को इसको इसको ऐसे अपने सेंटर में कर लेना है फिर से एक बार दिखा देती हूं बंद करने पर यह कुछ ऐसे बन के आएगा ठीक लेकिन इसको अमने ऐसे कोलना है ऐसे दोनों हाथे से इसको ऐसे अब यहां पर देखिए इस चोच जो बन के आई है बहुत है प्यारी इसको आपने कैसे करना है इसको आप देखिए कैसे लगाएंगे ऐसे आपको फोल्ड करना है ठीक फोल्ड करने के बाद हम देखिए यहां से ऐसे लगा देंगे इसको पकड़के सिल देंगे ठीक इसे पकड़के हमें इसको सिलेंगे तो यह हमारा चौच पुछ हैसे बनके आजाएगा तो चलिए इसको भी हम लगा लेते हैं याद रहे आपका चारू पार्ट सिला रहना चाहिए यह नहीं किये ही, तो यह निकल जाएगा, ठीक, ऐसे करेंगे आप, तो आप थोड़ा बीच से लगा के फिर इसको ऐसे सिलेंगे, तो चलिए सिलते हैं, फिर डखाते हैं आप लगा को, आपके देखें, समझेए, आपके ऐसे चोच को लगा दिये, तो इती खुबसूरत यह बनके आई, देखिए, ऐसे, ऐसे फोड़ करके आपको यहाँ पे, यह देखे, सिल देना, ठीक, आप हमने क्या करना है, पहले हम दोनों साइट से यहाँ पे रोई को बढ़ लेते हैं, इधर से भी इधर से भी ठीक, फिर मैं आप लोग को इसका यह पंखोना ना बताऊंग पहले हैं, इसका उन्दूई से भरके फिर उपर की साइट से सिल लेते हैं, नीचे की साइट से, दोनों साइट हमने रोई भर लेना है, ठीक, फिर मैं आप लोग को दिखा लेते हैं, देखे, फ्रेंट्स हमने हमने आप पे यह जो आप लोग को बताय था, पैव, कि इमने सिल दिया हैं, यहां से, बैक साइट से, देखे, आपको कैसे सिलाई करनी है, नॉर्मल सिलाई आपको करनी है, यहां पे पीछी की साइट से लगा के सिल दिया, और यहां पे इसके चोज देखे, कितनी प्यारी बनके हैं, यह देखे, बहुत है प्यारा लग रहा है, और एक 20 फंदे कि ये 10 लाइन कंप्लेट की है कि इसको देखिया ने लेना है सुई में सभी फंदे को उतारेंगे पहले यहां पर देखिया एक एक फंदे करके हम पूलाए में कि दिख भाले को आप ले जो एक नाद हो आसे के लाद कि आप ले घर एता हुटा ओनीिग जो लेता हुटा कि दो मेरे को लेता हुटा है लेकिये फ्रेंड्स अमने इसको गलाए में लेने के बाद इसको पर बाहन देने हैं लेकिये आपको टाइटर से बांग देना है लोगर हम नहीं पर बांग दिया इसको यह इसे धागे को कट करेंगे चेक लिए गुलाई में ऐसे बना दिया अब हम इस साइट का भी हमें ऐसे गुलाई में बंद करना है देखिए इस साइट में इसे सभी चैन से ऐसे टाके लेते हुए यह देखिए जासा कि अभी मैंने जो आप लोग को पैर बनाना बताया था भे अफनिए में थे इस एट को में पहले बंद कर लेते हैं प्रिंधर अब देखे, फ्राइंड से बंद किया और इसको हमेंसे करेंगे सीधा, ठीक, दोनों साइट से 12 बंद करने अग्वाद सीधा करने इवाद आपको कुछ चीज तरह खिशना है अब आपको क्या करना है, इसकी इसलाई करते से मैं थोड़ा सा आपको ध्यान देता है, ठीक है। क्या देयान देना है अगॉस्ट्रा दागा सब इसी के अंदर होना है ऐकुछ गागा है जो एक्षट्रा दागा है इसके अंदर ही इम लाल देते हैं लिखिछ जा ने कि किडिने कि बाद आप ज़क आपको क्या करना है एक साइड थोड़ा सी पतल आ kulle स इसको क्या करना है आपको थोड़ा से इधर अंदर इसको दोनों साइट से हलका हलका हम इसको अंदर ऐसे डालेंगे, जब हम इसको अंदर डाल के ऐसे सिलेंगे, क्यों हम इसको देखे, तब यह हमारा इस साइट से पतला इधर से चोड़ा देखे, जैसे कि मैं दिखा देती हूं यह देखे, आप लोग को दितन होगा यह चोड़ा है थोड़ा और इस से ठीड थोड़ा सा पतला है क्योंकि occupied इसको पंक का सेव देना है और इन सब में हमने cotton नहीं भरा है इतना easy तरीका है तो आप लोग ऐसे इसको अंदर थोड़ा सा insert करें और इसको पहले खीज के आपनी इसको चोड़ा कर देना है तुह थोड़ा सा्याइब कर दे emanante ने एह से अंदर करके देखे हैं तेर न घृड़ने हमाप को बता दें नहीं आड़ RS जोड़ना है आपको एसे रखना ब्लू कलर कंगा का आप भी करव पर जुड़ना कया चाहिए जोड़ना हमनेे पीछे की सायट से हैं फिर से एक बदस्थ आपको रख भीजल रखना है जो जोड़ा है फिर इस थो candlum अब जोड़ना है यह सो एसे पर कर दो दर दिज़ा है इसजोड़ा है इसको इस आपकर सब्सक्राइब पूरेंगे कि रख्खा आपको ऐसे रखना है इस साइट से सिलाई करना देखिए तब प्यारा लग रहा है और यह जो मैं चोंच बनाई हुई है आपको ऐसे जब गुलाई में करके यहां से थोड़ा सा यह जो तीपोना निकला रहा है इसको आपने फोर्ड करके और पीछे की साइट से थोड़ा सा ऐसे लेके फिर यह सिलना है तो देखिए कितनी खुपसूरत लग रही फ्रेंट्स आपको जरूर इसको ट्राई करें पॉपसूरत लग रहा है इसके पहले मैंने बहुत देट सारी ओलन करें बनाई है एनिमल तो आपको जरूर उसको ट्राइब करें वीडियो को आपको ज़ादा ज़ादा लाइक करें शेयर करें नए चैनल को सिब्सक्राइब करें थाइं